हाय एवरीवन, आज इस video में बात करने वाली हूँ serotonin के बारे में, लेकिन serotonin को बढ़ाने के तरीकों के बारे में नहीं। अगर आपके अंदर एक्स्ट्रा serotonin हो जाए तो फिर क्या-क्या परेशानी हो सकती है और आप किस तरीके से उस परेशानी से बच सकते हैं। मैं आज बात करूंगी serotonin syndrome के बारे में। मैं आपको पूरा बताऊंगी कि ये कैसे होता है और आप इससे कैसे बच सकते हैं, कैसे आपको अपनी हेल्प करनी है। इस video को लास्ट तक देखना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट video है और अपने लोगों के साथ इसको शेयर ज़रूर करना है। video शुरू करने से पहले आपको मेरी ऐप डाउनलोड करनी है जिसमें ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस, मेडिटेशन आप लोगों के लिए है, जिससे naturally आपका serotonin लेवल मेंटेन रहेगा। और अगर आप मेरी book dear depression let's breakup पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूर पढ़िए क्योंकि ये मास्टरपीस है। तो चलिए शुरू करते हैं। Serotonin syndrome के जो सिम्टम्स हैं वो मैं आपको बताती हूँ। पहले मैं आपको थोड़ा ब्रीफ कर देती हूँ। देखिए, जब serotonin लेवल डाउन हो जाते हैं तो उससे एंग्जाइटी, डिप्रेशन, ओसीडी, स्ट्रेस, तरह तरह के अलग अलग कंडीशंस बनती हैं एक पर्सन के अंदर। और फिर अगर आप कोई medicines लेते हैं तो जो SSRIs आपको दी जाती हैं, ऐसा नहीं है कि उनका हर बार ही ऐसा इफेक्ट आता है कि उसकी वजह से एकदम serotonin ऐसा बढ़ जाएगा आपके अंदर कि उसकी वजह से आपको ये serotonin syndrome हो जाएगा। लेकिन कई बार वो सूट नहीं करती है, या फिर अगर आप ऑलरेडी कोई और मेडिकेशंस ले रहे हैं और आप अपने साइकियाट्रिस्ट से वो बात शेयर नहीं करते हैं, कुछ medicines आपस में जो है ना वो अच्छा कॉम्बिनेशन साबित नहीं होती हैं और जिसकी वजह से आप जानते ही हैं कि मेडिकेशन से वैसे भी आर्टिफिशियली एकदम से वो चीज़ बढ़ती है, तो उसकी वजह से कई बार इस तरह से केमिस्ट्री बिगड़ जाती है कि उसकी जो मात्रा है वो अच्छी नहीं रहती है और फिर वो गड़बड़ होने की वजह से वो serotonin syndrome के लक्षण आने लग जाते हैं। अब इसमें होता क्या है, एक पर्सन के साथ उसको कंफ्यूजन होने लगता है, उसको एजिटेशन यानी कि घबराहट, रेस्टलेस यानी कि बेचैनी वो बहुत ज़्यादा महसूस होने लगती है, ये लक्षण सामने आता है। डायलेटेड पीपल यानी कि पुतलियों का फैल जाना। इसी तरह से हेडेक, सर दर्द, change in blood pressure, blood pressure का फ्लक्चुएट करना, चेंज हो जाना, इस तरीके के एकदम से लक्षण आते हैं। और नौजिया यानी कि उल्टी होने का मन करना, जिसको कहते हैं जी मिचलाना जैसा, वॉमिटिंग, कई बार उल्टी हो भी जाती है, डायरिया जिसमें लूज मोशन हो जाते हैं, रैपिड हार्ट रेट, तेज़ी से जो है ना हार्ट का धड़कना, इसी तरह से ट्रेमर यानी कि झटके लगना। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो लोगों को आते हैं और ये समझना है कि ये सिम्टम्स आपको माइल्ड टू सीवियर लेवल तक के आ सकते हैं। आपको अगर आप कोई medicines ले रहे हैं तो आपको अपने साइकियाट्रिस्ट से कांटेक्ट करना है, उनको बताना है कि आपको ये इश्यूज़ आ रहे हैं। ये नहीं है कि आपको खुद से ही मेडिसिन बंद कर देनी है या फिर जो है ना एकदम परेशान हो जाना है। अगर इस तरीके के कोई भी सिम्टम्स आप मेडिसिन स्टार्ट की हैं और उसकी वजह से एकदम से आ रहे हैं, क्योंकि मेरे पास भी जब काउंसलिंग के लिए बहुत लोग आते हैं तो वो इस तरीके की बातें शेयर करते हैं कि मैं मेडिसिन से और ये इस तरीके की प्रॉब्लम बढ़ गई है, तो ऐसा हो जाता है। अब थोड़ा बहुत हो ठीक है, या ज़्यादा बहुत हो, आपको अपने आप कुछ नहीं करना है, आपको अपने साइकेट्रिस्ट पर ट्रस्ट करना है और उनकी सहायता से ही आपको मेडिसिन चेंज करनी है या बंद करनी है। लेकिन अगर इनमें से कोई भी लक्षण आपको आ रहा है तो आपको अलर्ट हो जाना है, ये आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। एंड कोशिश करनी चाहिए हमें कि अपने serotonin को नेचुरल वे में बढ़ाने की। देखिए क्या है कि बहुत सारे लोग ना बहुत सारी वीडियोस देखकर भी जो नॉर्मली अच्छा महसूस कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं, वो भी serotonin को बढ़ाने के लिए कई बार you know mood alteration जो ड्रग्स होती हैं अच्छा मूड फील कराने के लिए वो भी लेने लग जाते हैं और अलग अलग तरीके से जो है ना नेचुरल के बजाय अननेचुरल वे में, अनहेल्दी वेज में जो है ना अपने serotonin लेवल को बढ़ाने के लिए, अदर केमिकल्स को बढ़ाने के लिए कुछ तरीके अपनाते हैं। ये सब गलत होता है। आप नेचुरली अपनी डाइट में एक्सरसाइज, थॉट पैटर्न्स की टेक्निक्स के थ्रू नेचुरली अपने इन सब चीज़ों को मेंटेन रखते हैं अपने बॉडी माइंड में तो बहुत अच्छा रहता है। और कई बार मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से भी ऐसी गड़बड़ी हो सकती है। अगर इनमें से कोई भी लक्षण आपको आ रहा है तो आपको अलर्ट हो जाना है और आपको अपने साइकेट्रिस्ट से तुरंत मिलना है, वो आपको संभाल ही लेंगे। अब समझते हैं कि इसके लिए क्या ट्रीटमेंट हो सकता है। अब इसके ट्रीटमेंट के लिए मैंने आपको बताया कि जब ये सब अचानक से serotonin की मात्रा आपके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आपकी केमिस्ट्री चेंज होने की वजह से इस तरीके के आपको सिम्टम्स आते हैं, तो फर्स्ट तो आपको जिनके साथ आप बने हुए हैं उनसे ही कांटेक्ट करना है और साथ ही साथ आप घर पर भी क्या कर सकते हैं और किस तरीके से आप हेल्प ले सकते हैं वो भी मैं आपको बता रही हूँ। आपको मूड इंडक्शन, मूड इंडक्शन का मतलब ये होता है कि आपको मूड चेंज करने के लिए खुद कोई भी मेंटल गाइडरी इमेजरी आप कर सकते हैं, किसी की मदद से भी, किसी से बात कर कर भी, मीन्स आपको अपना मूड शिफ्ट करना है। जैसे किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही है, बेचैनी हो रही है, उसको बहुत परेशानी हो रही है, उसे समझ भी नहीं आ रहा है क्या आ रहा है, उसको कन्फ्यूजन हो रहा है, तो उसको डर तो लगेगा ही ना नेचुरली। तो उस टाइम पर अगर आप अपने मूड को शिफ्ट करें और मूड को शिफ्ट करने के लिए नेचुरल वेज आप अपनाएं, जैसे किसी से बात करना या फिर किसी भी गाइडेड मेडिटेशन की हेल्प लेना, तो उससे आप एकदम से रिलैक्स होना शुरू हो जाएंगे, आपके जो सिम्टम्स है वो डिक्रीज़ होना शुरू हो जाएंगे और आप एकदम से पैनिक नहीं करेंगे, घबराएंगे नहीं, मीन्स उस सिचुएशन को संभालने के लिए आप प्रिपेयर हो जाएंगे। तो आपको पहले अपने आप को थोड़ा काम करना है, रिलैक्स रहना है एंड जो है ना हेल्प लेनी है आपको। एंड कोशिश कीजिए कि हमेशा किसी भी केमिकल को बैलेंस करने के लिए जितना आप नेचुरल वे में अपने केमिकल को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे उतना अच्छा रहेगा। देखिए medicines ऐसा नहीं है कि किसी को बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है या medicines के केवल side effects ही होते हैं, लेकिन आप सब लोग खुद ही समझदार हैं, आप जानते हैं कि लॉन्ग रन में अगर ये medicines आप लेते हैं तो उनके side effects भी आते हैं। एंड साइकेट्रिस्ट भी आपको बताते हैं कि उसके सभी के ऐसे side effects नहीं है, लेकिन हाँ उनके कुछ जो side effects हैं उसके बारे में वो आपको एजुकेट करके रखते हैं। अदरवाइज़ आप लोग खुद इतने समझदार हैं कि गूगल से, यूट्यूब के ज़रिए आप बहुत ज़्यादा you know knowledge इस तरह से ले सकते हैं। तो कोशिश ये करें कि थोड़ी मेहनत करके, क्योंकि देखिए गोली लेना कितना आसान होता है कि बस पानी के साथ, दूध के साथ आपने मुंह में रखा और जो है ना अंदर चली गई, लेकिन नेचुरल तरीके से आपको मेहनत लगती है। लेकिन मेहनत कर कर नेचुरल तरीके से जब आप अपने अंदर की ब्रेन बॉडी की केमिस्ट्री को वापस ठीक करते हैं तो वो लॉन्ग लास्टिंग प्रोसेस होता है एंड एकदम हेल्दी प्रोसेस होता है, सेफ प्रोसेस होता है। तो थोड़ा सा आपको समझना है और अगर इस तरीके की प्रॉब्लम सामने आकर खड़ी हो गई है तो आपको अपने आप को पैनिक करने के बजाय रिलैक्स रखने के लिए मूड इंडक्शन टेक्निक का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से मसाज, मसाज आपके सिम्टम्स को रिलैक्स करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है और मसाज से बॉडी में serotonin की एक्टिविटी भी नॉर्मल पहुंचती है। तो मसाज आप कर सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं, किसी से करवा भी सकते हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प देगा। ब्राइट लाइट, जितना आप ब्राइट लाइट में रहते हैं, आप सनलाइट में रहते हैं, you know एक ऐसा नहीं है कि एक डार्क से एनवायरनमेंट, क्योंकि उसमें और ज़्यादा घबराहट, बेचैनी, परेशानी होती है, मतलब और वो जो डार्कनेस है वो आपके सिम्टम्स को और ज़्यादा बढ़ा देती है। तो जितना आप ब्राइट लाइट में रहेंगे तो आप सेफ भी फील करेंगे, आपका मूड भी अच्छा रहेगा, तो उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। इसी तरह से एक्सरसाइज, ब्रीदिंग एक्सरसाइज, खासतौर से डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज, अपनी ब्रेथ को होल्ड करना इस तरह से, या लाइट जो फिजिकल एक्सरसाइजेस हैं वो भी आपके सिम्टम्स को रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी और आप थोड़ा नॉर्मल फील करेंगे, आप पैनिक नहीं करेंगे, घबराएंगे नहीं इतना ज़्यादा, और फिर आपको डेफिनेटली हेल्प मिली जाएगी, आपके अपनों की भी, डॉक्टर की भी, और आप जो है ना इस परेशानी से बच जाएंगे। एंड आपको हेल्दी फूड खाना है। मैंने अपनी serotonin पर जो वीडियो बनाई हुई है, जैसे नेचुरली तरीके से serotonin लेवल को कैसे बढ़ाना है और मेंटेन रखना है, आप उसको भी रेफ़र कर सकते हैं। या हेल्दी फूड का मतलब है कि जो भी सीज़न चल रहा है, जो भी नेचर आपको सीज़न के अकॉर्डिंग दे रही है, आप उस फूड को अपनी डाइट में शामिल करें और आप अपने हेल्थ बेनिफिट्स उठाएँ। समझिए मेरी बात, ये जो serotonin syndrome के सिम्टम्स आते हैं ये एकदम से आर्टिफिशियली serotonin लेवल अप होने की वजह से आते हैं, या फिर आपका जो medicines का कॉम्बिनेशन है वो बिगड़ गया है, क्योंकि कई सारी medicines अगर आप अलग-अलग इश्यूज़ के लिए ले रहे हैं तो आपस में उनका झगड़ा हो जाता है, तो उसकी वजह से भी इस तरीके के सिम्टम्स आ जाते हैं। सबको नहीं आते बट आ जाते हैं, क्योंकि इस तरीके का भी देखा गया है, इसीलिए आप लोगों को एजुकेट करने के लिए मैंने ये video भी बनाया है। इस video को बनाने का पर्पस यही है कि आपको राइट जानकारी मिल सके इसके बारे में, और अगर आपको मेडिसिन लेने के बाद इस तरीके के कोई सिम्टम्स आते हैं तो इस नॉलेज का इस्तेमाल कर कर आप अपने साइकियाट्रिस्ट से बात करें और जल्दी से इस समस्या से बचें। एंड मेरा सजेशन आपको साथ में साथ ये भी है कि आपको नेचुरल तरीके से अपने अंदर वो सारे केमिकल्स के लेवल मेंटेन रखने के लिए हेल्दी हैबिट्स अपनानी है, चाहे वो एक्सरसाइज की हो, डाइट की हो, अपने थॉट प्रोसेस को करेक्ट करना हो, अपने एनवायरनमेंट को करेक्ट करना हो। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरी serotonin की video नहीं देखी है तो वो उसको देख लीजिए, क्योंकि आपको लिंक video के एंड में मिल जाएगा।
और उसको देखकर आप जो है ना नेचुरली अपने आप को हील कीजिए। तो इसलिए घबराना नहीं है, हमें बस रिलैक्स रहना है। परेशानी कोई आई है तो वो चली भी जाएगी। आई होप ये video आपको बहुत हेल्प किया होगा और ये एजुकेशनल video है। इस video को हर एक उस व्यक्ति के साथ शेयर कीजिए जिसको किसी भी तरीके की कोई भी समस्या हो रही है, जिसको ये पता है कि मेरे अंदर serotonin लेवल डाउन हो गया है, और उनको परेशानी से बचाने के लिए एजुकेशनल video बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इस video को शेयर ज़रूर करना है और मुझसे ऐसे ही जुड़े रहना है। channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना बहुत खास ख्याल रखिएगा, क्योंकि मैं मिलूंगी आपसे अगले video में।